फ्रेंड्स, एक बार फिर से वैकेंसी यहाँ पर रिलीज़ कर दी गई। सबसे पहले हेडिंग पढ़ें, लिखा है BHABHA ATOMIC RESEARCH CENTRE। तो दोस्तों BARC इनके द्वारा ये वैकेंसी यहाँ पर रिलीज़ हुई और बताना चाहता हूँ ये सेंट्रल गवर्नमेंट का ये रिक्रूटमेंट रहने वाला है। केंद्र सरकार के तहत आप लोगों को इसमें यहाँ पे ज्वाइनिंग मिलेगी। वेरियस अलग-अलग पोस्ट इसमें यहाँ पे शामिल की जा रही। इन सभी पोस्ट के लिए All India कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। आप किसी भी राज्य से, किसी भी स्टेट से All India कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई करें। देखिए डायरेक्ट ये रिक्रूटमेंट है तो सीधी भर्ती है, डायरेक्ट बेसिस पे ये रिक्रूटमेंट यहाँ पे रहने वाला है और इसके लिए आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आपको यहाँ पे फिल करना होगा। तो चलिए पूरी जानकारी डिस्कस कर लेते हैं कौन-कौन सी पोस्ट है। तो देखिए इस वैकेंसी के भर्ती के विज्ञापन में बहुत सारी पोस्ट हैं। तो सबसे पहले आप लोग यहाँ पे पोस्ट देखें, नंबर ऑफ वैकेंसी देखें और क्वालिफिकेशन भी साथ ही साथ आप लोग इसमें यहाँ पे चेक कर लें। तो देखिए इसमें सबसे पहले डायरेक्ट जो रिक्रूटमेंट है, मैं जो सीधी भर्ती है, तो सीधी भर्ती से यहाँ पे टेक्निकल ऑफिसर की पोस्ट है। कुल मिला के इसमें एक सौ इक्यासी पद शामिल कर लिए गए हैं। इसके बाद साइंटिफिक असिस्टेंट की पोस्ट है, इसमें सात पद हैं और टेक्नीशियन यहाँ पे पोस्ट है, इसमें चौबीस पद ये शामिल कर लिए गए हैं। ग्रुप ए, ग्रुप बी और ग्रुप सी की अलग-अलग पोस्ट है, ये डायरेक्ट रिक्रूटमेंट बेसिस पे रहने वाली है। इनका सैलरी पैकेज भी आपको यहाँ पे डिफाइन कर दिया गया है। इसके बाद देख सकते हैं कुछ ट्रेनिंग स्कीम्स के तहत यहाँ पे स्टाइपेंड ट्रेनिंग की पोस्ट है कैटेगरी वन और कैटेगरी टू में। इनमें देखिए बारह सौ सोलह पद हैं और दूसरी जो कैटेगरी टू है दो हज़ार नौ सौ छियालीस। तो स्टाइपेंड के तौर पे इसमें अलग से जो है आपको यहाँ पे सैलरी मिलेगी पहले साल में और यहाँ पे दूसरे साल में। इसके बाद देखिए आपको पूरी जानकारी डिटेल में बता दी गई है कि डायरेक्ट जो रिक्रूटमेंट है इनमें कौन-कौन सी पोस्ट है। तो देखिए bio science, life science, biochemistry, microbiology, इसमें एक पद है ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में। इसमें M S C bio science, life science, ये सभी कैंडिडेट्स माइक्रोबायोलॉजी वाले सभी लोग अप्लाई कर दें। इसके बाद केमिस्ट्री फील्ड में आप देखिए नौ पद है, सभी कैटेगरी से मिला के एम एस सी केमिस्ट्री में हो। इसके बाद फिजिक्स की पोस्ट है, इसमें चौदह पद है, एम एस सी फिजिक्स हो। और आर्किटेक्चर की पोस्ट है और इसमें सिर्फ एक ही पद यहाँ पे शामिल कर लिया गया। बी बी टेक जो कैंडिडेट्स हैं आर्किटेक्चर में आप लोग इसमें अप्लाई कर दें। इसके बाद देखिए लिखा है केमिकल, तो केमिकल की यहाँ पे देखिए बीस पोस्ट है और B B tech chemical candidates apply करें। सिविल डिपार्टमेंट में भी है बीस पोस्ट और इसमें बी बी टेक जो कैंडिडेट्स हैं सिविल फील्ड से आप लोग इसमें अप्लाई करें। इसके बाद कंप्यूटर साइंस, तो कंप्यूटर साइंस के सभी कैटेगरीज में बारह पद हैं। B B tech computer science candidate और कंप्यूटर इंजीनियरिंग या फिर कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग, ये सभी कैंडिडेट्स इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसमें और भी पोस्ट है, देखिए ड्रिलिंग और इलेक्ट्रिकल, तो ड्रिलिंग की आठ है, इलेक्ट्रिकल की तेईस है। बी बी टेक आपको इन्हीं फील्ड में आपको चाहिए, इलेक्ट्रिकल या फिर इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स। तो डबल ई ब्रांच कैंडिडेट्स भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं और मैकेनिकल जो कैंडिडेट्स हैं ब्रांच वाले आप लोग भी अप्लाई कर दें।
इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए भी वैकेंसी है, बी बी टेक जो इलेक्ट्रॉनिक्स फील्ड्स हैं, electronics and electronics communication, electronics and communication, electronics and control, E I branch और E T means electronic telecommunication. तो ये पंद्रह पोस्ट यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक्स की रहेगी। इसके बाद इंस्ट्रूमेंटेशन की है, तो जो यहाँ पे बी बी टेक कैंडिडेट्स हैं इंस्ट्रूमेंटेशन वाले, कंट्रोल इलेक्ट्रॉनिक्स वाले, ये सभी कैंडिडेट्स अप्लाई करें, आठ पद हैं। मैकेनिकल से इसमें चौदह पद हैं, बी बी टेक जो मैकेनिकल फील्ड से आप लोग अप्लाई करें। मेटलर्जी के यहाँ पे देखिए इसमें तीन पोस्ट हैं और इसी फील्ड में आपको B B tech candidates apply कर पाएंगे। माइनिंग की यहाँ पे देखिए B B tech candidates apply करें, इसी फील्ड में दो पद इसमें शामिल कर लिए गए हैं। और देखिए लाइब्रेरी और इंफॉर्मेशन साइंस, तो उसमें एक पद है और एम लिब कैंडिडेट्स यहाँ पे अप्लाई आप लोग यहाँ पे कर सकते हैं। पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट्स के लिए अलग से यहाँ पे वैकेंसी को डिफाइन यहाँ पे किया जा रहा है। इसके बाद देखिए जो साइंटिफिक असिस्टेंट की जो पोस्ट है, तो फूड टेक्नोलॉजी होम साइंस, तो इसमें Bsc फूड टेक्नोलॉजी वाले कैंडिडेट्स अप्लाई करें, सात पोस्ट इसमें शामिल कर ली गई। और जो टेक्नीशियन की जो पोस्ट है डायरेक्ट रिक्रूटमेंट से बॉयलर अटेंडेंट की पोस्ट रहने वाली, इसमें चौबीस पद है। एसएससी मीन्स आप लोग जो है ट्वेल्थ क्लास पास हो और बॉयलर अटेंडेंट का सर्टिफिकेट आपके पास यहाँ पे होना चाहिए। इसके बाद देखिए जो स्टाइपेंड जो ट्रेनिंग वाली पोस्ट है सभी फील्ड्स में, biochemistry, chemistry, physics, computer science, तो ये स्टाइपेंड ट्रेनिंग्स के लिए अलग से पोस्ट इसमें शामिल कर ली गई है। Agriculture, horticulture, chemical, electrical, electronics, electronics instrumentation, mechanical, metallurgy, architecture, civil, automobile, तो सभी के लिए स्टाइपेंड ट्रेनिंग की ये पोस्ट है। अंत में इंडस्ट्रियल सेफ्टी ये पोस्ट भी इसमें शामिल यहाँ पे कर ली गई और इसमें पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स के लिए भी अलग से वैकेंसी रहने वाली है। और जो स्टाइपेंड जो ट्रेनिंग की जो पोस्ट है आप लोगों को इसमें बता दिया गया category wise S C S T O B C E W S unreserved में कितनी क्या पोस्ट यहाँ पे कैंडिडेट्स को यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट की जा रही, तो ये इन्फॉर्मेशन इसको टेबल में आप लोगों को दे दी गई है। इसमें दोस्तों आप लोगों को एज लिमिट के बारे में भी जानकारी दी जा रही है। और यहाँ पे देखिए आपकी जो एज है कम से कम 18 वर्ष यहाँ पे रहना चाहिए और 30-35 ये उम्र जो है आप लोगों के लिए रखी गई है। इसमें एज में भी रिलैक्सेशन कैंडिडेट्स को दिया जाएगा, तो एज में कितना रिलैक्सेशन है तो ये जानकारी इसमें आपको यहाँ पे इसमें दे दी गई है। अब बिल्कुल भी हम लोग यहाँ पे टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, कैसे आपको अप्लाई करना है तो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म इसके लिए आपको फिल करना है, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है। और देखिए 22 मई 2023 रात के 12 बजे तक का समय आपको दिया जा रहा। आप लोग इस डेट तक अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आप लोग यहाँ पे फिल कर सकते हैं। और इसमें फ़ीस का पेमेंट भी आपको करना होगा। तो देखिए यहाँ पे लिखा, लिखा हुआ है टेक्निकल ऑफिसर और जो साइंटिफिक असिस्टेंट की पोस्ट है, तो टेक्निकल ऑफिसर के लिए डेढ़ सौ, सॉरी पाँच सौ रुपये और डेढ़ सौ रुपये साइंटिफिक असिस्टेंट के लिए। S C S T P W D और वुमेन किसी भी कैटेगरी की हैं तो आपको कोई भी फीस देने की ज़रूरत नहीं है। टेक्नीशियन की जो पोस्ट है इसमें देखिए यहाँ पे लिखा है हंड्रेड रुपीज़ फीस, लेकिन S C S T P W D ex serviceman womens को कोई भी इसमें फ़ीस देने की ज़रूरत नहीं है। बाकी की जो भी यहाँ पे कैटेगरीज हैं आपको फ़ीस का ये पेमेंट आपको करना होगा। एग्ज़ाम सेंटर्स आप लोगों को इसमें यहाँ पे बता दिए गए, तो एग्ज़ाम जो है इसके थ्रू आप लोगों का सिलेक्शन दिया जाएगा। सिलेक्शन जो है आपका एग्ज़ाम बेसिस पे रहने वाला है। तो ये अपडेट कैसा लगा, उम्मीद करता हूँ वैकेंसी की इन्फॉर्मेशन आप सभी को यहाँ पे मिल गई होगी। और आप लोगों को इस वीडियो को यहाँ पे लाइक कर देना है और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। इसी तरीके से वैकेंसी के अपडेट्स पाते रहें। इसी वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को क्लिक करें, हर वैकेंसी का अपडेट आगे भी पाते रहें। Thank you so much.